यह वीडियो मेरा थर्ड पार्ट वाला है फर्स्ट पार्ट में मैंने बताया था कि कैसे मैं चार साल से टेर्स गार्णिंग कर रही हूं तो चौथे साल में कुछ इसमें हलका सा सीलन की प्राब्लम आने लगी है और second part में है कि जो सीलन की प्राब्लम आ रही थी तो इसको हम लोगों ने सोचा कि जब ठीक कराना थी है तो क्यों न इसको काफ अच्छे से चेंज किया जाया पूरा terrace garden के लोग को ही बदला जाए तो second part में मैंने इस पुरा terrace garden को तूटने का process दिखाया है आपको और ये third part है इसमें मैं ये दिखाऊंगी कि इसका design कैसा है ये कैसा बनेगा और क्या-क्या मैंने next जो बनाने वाली terrace उसमें क्या-क्या changes की है किन बातों का ध्यान रखा गया है तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस terrace garden में क्या change आया है कैसे ठीक करूँगी मैं ये 1000 square feet में terrace बनाया गया है और इसका मैं paper drawing आपको दिखाती हूं सबसे पहले तो ये drawing हो गया paper उसके बाद ये देखे 3D design बनाया गया है इस तरह से बनके ये तयार हो गया जैसा ये पेपर बनाया गया है लगबक सेम ही ऐसा ही बनेगा बनके तयार होगा और ये हर जगह पार्ट में किया गया है, कहीं पर ये परगोला डिजाइन किया गया है और टंकी को अलग जगह दिया गया है, उपर से ये सोलर का डिजाइन तयार किया गया है, तो ये देखिए स्टार्ट हो गया है काम बनाने का, पिछली पर ये वाल से बिलकुल टच था ल नहीं रखा जाएगा टाइल से वाटर लिकेस का प्रॉब्लम काफी हद तक सॉल्व हो जाता है और वैसे यह टेरस जो है लगबग 20 साल से पहले का बना हुए इसलिए इसमें बहुत कुछ उपर से ही किया जा सकता है नीचे से अंदर से काफी तोड के नहीं किया जा सकता था इस वज़े से इस पे कुछ वाटर प्रॉफिंग और टाइल्स लगा करके पुराने जो प्रॉब्लम आ रहे तो ठीक किया जा रहा है क्योंकि पहले जो डिजाइन बना था उस समय डिसाइड नहीं था टेरस गार्णिंग का यह मैंने कुछ साल पहले ही डिसाइड किया है इ क्योंकि ऐसे साइड बना देने से बीच में काफी स्पेस मिल जाता है उसमें आप जो भी चाहे कर सकते हैं और पौधे साइड साइड में होंगे तो ज्यादा अच्छे रहते हैं तंकी के लिए देखे जगह अलग से दिया गया है पहले बीच में बिलकु तंकी था जिसकी वज़ा से एरिया काफी छोटा लगता था इस पेस कम दिखाई देता था यह काम कराने मुझे लगबग त्री मन्त लगा पहले काफी बेसिक सा बना हुआ था और उसमें से वेजटेबल और फूट सी लगाती थी बट इस पार इसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है डारषो सुपवाल वेजटेबल suggests अर्न दूस्टिंग एरिया यह इसको बनाया जा रहा है और जिसमें परगोला बनाया जाए गा जिसके नीचे बैठने का होगा और ऑर पैंटरी बनाया जा रहा है सोलर के लिए इसमें जगा दिया गया है और एक च्छोटासा वाटर पर ये पहले ही करवाया गया था इस बर नहीं करवाया गया है तो उसमें मैं पानी को कलेक्ट नहीं करती हूं उस पानी को मैं जमीन में प्रॉपर तरीके से जाने देती हूं ताकि पानी हमारा वेश्ट ना हो इस बर कोई सीलन ना हो इसके लिए काफी कुछ तयारी किया गया जिसे आपस में जोड़ने के लिए Soxy Tiles एक material होता है जोड़ा जा रहा है जिसे लिकेज होने की बिल्कुल chances नहीं होती है क्योंकि वह काफी नहीं मजबूत होता है उन ताइलों के बीच में से कोई भी जरह भी कहीं पे नहीं चोड़ता है तो उससे सीलन की या पानी नीचे जाने की सम प्रॉब्लम नहीं आएगी और ये टाइल जो है दो कलर में रखा गया है लाइट और डार्क का सेट बनाया गया है वो according to design तो और इन सब काम के बीच में पौदों को बचाना एक बहुत बड़ा टास्क था मेरे लिए बहुत मुस होना पड़ सकता है क्योंकि ये काम में जो होता है सेमेंट को और कुछ चीजें कैमिकल का ये सब चीजों का एफेक्ट पड़ता है पौदों पर वो कहीं न कहीं आगे चलके पौदों को डैमेज कर सकता है काफी डेबलफ मेरा किचन गार्डन था अचानक से मुझे इसे बन बन जागा तो आपको मैं एक अच्छा सा ओवर्वीव जरूर दिखाऊंगी तो आज का वीडियो आपको फ्रेंड साइद आपके लिए कुछ काम का आया हो कुछ भी आपके जरूरत का हो आपके फायदे मन्द हो तो जरूर मुझे कमेंट करके बताइए और मिलते हैं आपक